नमस्कार दोस्तों, 26 जनवरी के दिन जहां पूरे देश में रिपब्लिक डे का जश्न मनाया जा रहा था, सोशल मीडिया पर एक जलती हुई ट्रेन की फोटोज वायरल हुई। बिहार और उत्तर प्रदेश के कई एरियाज में हजारों की संख्या में स्टूडेंट्स उतरे प्रोटेस्ट करने के लिए और कहा जाता है कि इनमें से कुछ स्टूडेंट्स वायलेंट हो गए, जिसकी वजह से एक ट्रेन पर आग लगाई गई और एक ट्रेन पर पत्थरबाजी भी करी गई। इसके बाद कुछ और खौफनाक दृश्य हमें देखने को मिले जब फोटोज वायरल हुई, जहां पर इन प्रोटेस्ट करने वाले स्टूडेंट्स को पीटा जा रहा था बेरहमी से पुलिस के द्वारा। और इस इंसिडेंट से सिर्फ एक दिन पहले उत्तर प्रदेश से एक खबर सुनने को मिली, जहां पर पुलिस कुछ स्टूडेंट्स के अपार्टमेंट्स तक गई, उनके दरवाजे तोड़कर उन्हें मारा पीटा गया। ये सब सुनकर एक सवाल आपके मन में उठेगा कि ऐसा क्या हो गया कि ये स्टूडेंट्स इतने मजबूर हो गए इतनी भारी संख्या में प्रोटेस्ट करने के लिए, और वो भी इस हद तक कि कुछ जगहों पर ये प्रोटेस्ट वायलेंट भी हो गए। टेक्निकली कहें इसका जवाब RRB NTPC एग्जाम से रिलेटेड है। लेकिन अगर आप इस इशू की रूट कॉज ढूंढने की कोशिश करोगे तो यहां पर आपको एक ऐसी प्रॉब्लम दिखेगी जो पूरे देश के यूथ को कंसर्न करती है, अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी।
से बिहार में Railway Recruitment Board की एनटीपीसी की परीक्षा के रिजल्ट के खिलाफ बिहार के कई जिलों में नौजवानों का आंदोलन फैल गया है।
A heavy contingent of police failed to control the protesters, severely affecting services.
Police ने हिंसा को लेकर जांच तेज कर दी है। इस मामले में बिहार के कुछ कोचिंग सेंटर्स का नाम आ रहा है, जिसमें मशहूर khan sir भी शामिल हैं।
The government has now suspended the exam and set up a committee to tackle the grievances of the protesting students.
RRB NTPC railway recruitment board का Non-Technical Popular Category exam, ये एक ऐसा एग्जाम है जो इंडियन रेलवेज में कई तरीके की नौकरियों के लिए लिया जाता है। For example train assistant, traffic assistant, goods guard, guards, junior clerks, time keepers और स्टेशन मास्टर्स। इन सारी नौकरियों को अलग-अलग लेवल्स में डिवाइड किया गया है, लेवल 2 से लेकर लेवल 6 तक है और हर लेवल का अपना अलग पे स्केल है कि कितनी उन्हें सैलरी मिलनी चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे बताऊं, एक लेवल 2 जॉब की स्टार्टिंग सैलरी है अराउंड 19,000 रुपीज और मिनिमम क्वालिफिकेशन है 12th पास। और लेवल 6 की जो जॉब है फॉर एग्जाम्पल स्टेशन मास्टर, उसकी स्टार्टिंग सैलरी है अराउंड 35,000 रुपीज और मिनिमम क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएशन। तो ये जो पूरा एग्जाम है ये कई स्टेजेस में कराया जाता है। पहले है first stage computer based test CBT, फिर है सेकंड स्टेज सीबीटी, तीसरी स्टेज है टाइपिंग स्किल टेस्ट या कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट, और फिर है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या मेडिकल एग्जामिनेशन। तो अब मसला क्या है यहां पर, स्टूडेंट्स क्यों प्रोटेस्ट करने लग रहे हैं? ये जो RRB NTPC का एग्जाम था 2019 का, इसकी नोटिफिकेशन इशू करी गई थी 28 फरवरी 2019 को, लेकिन कोविड की वजह से एग्जाम पोस्टपोन हो गया, डिले हो गया और एग्जाम फाइनली कराया गया 28 दिसंबर 2020 से लेकर 31 जुलाई 2021 के बीच में 7 अलग-अलग फेजेस में ये एग्जाम हुआ। टोटल में ये एग्जाम करीब 35,000 वैकेंसीज के लिए कराया जा रहा था, यानी 35,000 जॉब्स के लिए एग्जाम कराया जा रहा था और टोटल में कितने कैंडिडेट्स इस एग्जाम को लिख रहे थे? 1.4 करोड़ कैंडिडेट्स। तो इमेजिन कर सकते हो आप कि कितने ज्यादा लोग इन कुछ पैंतीस हजार नौकरियों के लिए कंपीट करने लग रहे हैं एक दूसरे से। अब एग्जाम कंडक्ट कराए जाने के करीब पांच छह महीने बाद रिजल्ट अनाउंस किया जाता है फिफ्टींथ जनवरी 2022 को। यह सीबीटी वन का रिजल्ट था और इसके बेसिस पर सात लाख कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाता है जो सीबीटी टू का एग्जाम लिख सकते हैं। अब RRB ने प्रॉमिस किया था कि जितनी वैकेंसीज हैं यहां पर पैंतीस हजार, उसका ट्वेंटी टाइम्स नंबर, वो नंबर होना चाहिए जितने कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाता है सीबीटी टू एग्जाम लिखने के लिए। तो पैंतीस हजार टाइम्स ट्वेंटी अराउंड सात लाख ही होता है, तो ये सही बैठता है फिट। लेकिन प्रॉब्लम यहां पर यह है कि जब एक्चुअली में ये रिजल्ट आया तो पता चला कि कुछ स्टूडेंट्स को दो तीन बार काउंट किया जा चुका है शॉर्टलिस्ट की लिस्ट में अलग अलग लेवल्स के लिए। तो यहां पर सात लाख स्टूडेंट्स एक्चुअली में क्वालिफाई नहीं करे सीबीटी टू एग्जाम लिखने के लिए, बल्कि अराउंड 3.8 लाख स्टूडेंट्स ही क्वालिफाई करे, जिनमें से कई स्टूडेंट्स का नाम दो बार तीन बार काउंट कर लिया गया जब अलग अलग लेवल्स की बात करी जा रही थी, level two, level three, level six jobs की बात करी जा रही थी। तो, तो रियलिटी में number of candidates twenty times the number of vacancies नहीं था। अब दूसरी प्रॉब्लम यह थी स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग कि जो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट्स थे और जो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स थे, दोनों से सेम एग्जाम लिखवाया गया, लेकिन जब सिलेक्शन की बारी आई तो दोनों के लिए कट ऑफ्स जो थे वो अलग अलग थे। इनफैक्ट जो ग्रेजुएट्स के लिए कट ऑफ्स थे वो कम थे और ज्यादा आसान थे, और जो ट्वेल्थ पास वालों के लिए कट ऑफ्स थे वो और ज्यादा मुश्किल थे। इसके पीछे सरकार रीजनिंग देती है कि जो पैंतीस हजार वैकेंसीज हैं हमारे पास, उसमें जो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है वो ग्रेजुएट की है। तो एक ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए सारी पैंतीस हजार वैकेंसीज खाली हैं, लेकिन जो ट्वेल्थ पास है उनके लिए पैंतीस हजार में से सिर्फ दस हजार वैकेंसीज खाली हैं, क्योंकि उतनी ही जॉब्स है जिनके लिए ट्वेल्थ पास क्वालिफिकेशन में आपको नौकरी मिल सकती। लेकिन इससे बेसिकली हुआ क्या कि ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को एक अनफेयर एडवांटेज मिल गया। वो ना सिर्फ अपनी नौकरियों के लिए एक दूसरे से कंपीट कर रहे थे, बल्कि ट्वेल्थ पास स्टूडेंट्स को ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के साथ कंपीट करना पड़ रहा था ट्वेल्थ पास नौकरियों के लिए। सरकार ने बेसिकली इस पॉइंट का जवाब यह दिया कि उन्होंने सीबीटी वन के लिए ऐसा कर रखा है ताकि टाइम और पैसा बच सके सरकार का, और सीबीटी टू एग्जाम है जो अलग अलग लेवल्स के लिए अलग अलग से करवाया जाता है। तो ये जो प्रॉब्लम थी दोस्तों, ये एनटीपीसी स्टूडेंट्स को फेस करनी पड़ रही थी, जिसकी वजह से वो प्रोटेस्ट कर रहे थे। वैसे सड़कों पर प्रोटेस्ट करने से पहले स्टूडेंट्स ने अपनी बात ट्विटर के थ्रू भी पहुंचाने की कोशिश करी थी, लेकिन सरकार ने नहीं सुनी। हालांकि मिलियंस ऑफ ट्वीट्स किए जा रहे थे, नंबर वन पे ये चीज ट्रेंड कर रही थी, लेकिन ना तो मीडिया ने इस इशू को उठाया था, ना ही सरकार ने फिक्र करी थी इसकी शुरू में। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज ये है कि सिर्फ एनटीपीसी वाले स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट नहीं कर रहे थे, रेलवे ग्रुप डी वाले स्टूडेंट्स भी प्रोटेस्ट कर रहे थे। RRB ने ग्रुप डी लेवल वन एग्जामिनेशन की नोटिफिकेशन मार्च 2019 में दी थी। ये भी एग्जाम कोविड की वजह से पोस्टपोन हुआ, बहुत डिले हुआ, लेकिन अब अचानक से इन्होंने एक नई नोटिफिकेशन जारी करी कि अब हम एक एग्जाम नहीं लेंगे बल्कि दो एग्जाम लेंगे। मतलब 2019 में नहीं बताया था, एकदम एग्जाम से एक महीने पहले इन्होंने नई नोटिफिकेशन जारी करी। इन्होंने कहा अब ये एग्जाम फरवरी 2022 में होगा और ये दो फेजेस में एग्जाम होगा। मतलब स्टूडेंट्स को ज्यादा टाइम नहीं दिया गया प्रिपेयर करने के लिए, ये चीज टाइम पर नहीं बताई गई। और साथ ही साथ इन्होंने जो प्रोसीजर था नॉर्मलाइजेशन ऑफ मार्क्स का, उसे भी बदल डाला। इन एग्जाम्स में ये इरेगुलरिटीज शायद आपको और मेरे को छोटी मोटी बात लगती होगी, लेकिन बहुत से स्टूडेंट्स के लिए ये उनकी जिंदगी का सवाल है। जरा सोचकर देखिए, ये इनमें से बहुत सी ऐसी नौकरियां ऐसी हैं जो काफी लो सैलरी जॉब्स हैं, ज्यादा सैलरी नहीं मिलती है इन जॉब्स में।
क्यों चला रहे हैं? आपने बीटीसी किया हुआ है, टीईटी किया हुआ, फिर क्यों रिक्शा चलाना पड़ा?
भैया करें क्या, प्राइवेट नौकरी पाँच हजार रुपया, छह हजार रुपया। अच्छा, जिनको गवर्नमेंट नौकरी मिल गई उसके सीधे अब गवर्नमेंट का नया फंड आया, जितनी भर्ती हो रही है सब कैजुअल में हो रही है। अब जो भी पेंशन मिलती है उनको एनपीएस है। निजीकरण में जो प्राइवेट कंपनियां हैं उनको फायदा हो रहा है, गरीब आदमी मर रहा है। इस गवर्नमेंट ने हर काम में पूजा को आगे ला खड़ा कर दिया है। जब भी टीवी खोलो तो फूल माला, फूल माला, फूल माला अलग चीज है, देश चलाना अलग चीज है। ये पूजा से अगर देश चलता तो फिर आदमी पूजा ही करता रहता।
तो बहुत से लोअर इकोनॉमिक बैकग्राउंड के लोग भी इन जॉब्स के लिए अप्लाई करते हैं, इन एग्जाम्स को लिखते हैं। एप्लीकेशन फीस भरनी पड़ती है पाँच सौ रुपए की, जो फिर से शायद आपके लिए बड़ी बात ना हो, लेकिन बहुत से लोगों के लिए जिनके परिवार में सिर्फ दो तीन हजार की कमाई होती है, उनके लिए ये एप्लीकेशन फीस भरनी बहुत बड़ी बात होती है। वो ये पैसा भरते हैं एग्जाम लिखने के लिए और फिर दो दो साल तक एग्जाम होता नहीं है पहले तो, और फिर जब होता है तो कई बार रिजल्ट्स इतनी लेट आते हैं, रिजल्ट्स आते हैं तो यहाँ पर इतने अनफेयर तरीकों से रिजल्ट्स आते हैं, ढंग से वैकेंसीज को नहीं भरा जाता है। मतलब इमेजिन करके देखिए, कोई एक स्टूडेंट इस एग्जाम के भरोसे बैठा हो नौकरी लेने के लिए, तो उसकी तो पूरी जिंदगी खत्म हो जाएगी यहाँ पर दो तीन साल वेट करते करते।
मेरे घर, मेरे पिताजी जमीन बेच, बेच के हमको पढ़ा रहे हैं। मम्मी को घर में बीमारी हो जाती है ना तो वो नहीं इलाज कराती है, का है बोलती है कि इसका अगला महीना फिर तीन हजार हमको देना है, वो लड़का कैसे रह जाएगा। वो अपना दुख काट के हम लोगों को पढ़ा रही है। यहाँ रेलवे सबसे बड़ी सेक्टर है जॉब का, उसी को भेज दीजिएगा, युवा जाएगा कहाँ? युवा को आप रोड पर मत लाइए, नहीं तो आप रोड पर आ जाइएगा।
यही रीजन था कि ढेर सारे स्टूडेंट्स सड़कों पर उतरे प्रोटेस्ट करने के लिए, स्पेशली उत्तर प्रदेश और बिहार के एरियाज में, और कुछ जगहों पर अनफॉर्चुनेटली ये प्रोटेस्ट वायलेंट भी चला गया और अनफॉर्चुनेटली पुलिस की तरफ से भी एक बड़ा ही वायलेंट और ब्रूटल रिएक्शन देखने को मिला, स्टूडेंट्स पर हमला किया गया। ये जो वायलेंस हुआ यहां पर, ये दोनों तरफ से बहुत ही गलत हुआ। स्पेशली स्टूडेंट्स को तो ये रियलाइज करना चाहिए कि किसी भी चीज को तोड़ने फोड़ने से, ट्रेनों पर आग जलाने से कुछ भी यहां पर अचीव होने वाला नहीं। इनफैक्ट ऐसे वायलेंट इंसिडेंट से और कुछ नहीं होता, बल्कि सरकार को एक बहाना मिल जाता है प्रोटेस्ट को एंटी नेशनल घोषित करने का, अर्बन नक्सली घोषित करने का। आपको तो पता ही होगा सरकार कितनी उत्सुक रहती है और यहां पर सरकारी मीडिया कितना जोश में रहता है कि कोई भी सरकार को क्रिटिसाइज करे, सरकार के खिलाफ आवाज उठाए, किसी भी तरीके का प्रोटेस्ट करे, उन्हें जल्दी से जल्दी एंटी नेशनल दिखाने की कोशिश करो। इन चीजों की शुरुआत सीए एनआरसी से हुई थी, फिर फार्मर्स प्रोटेस्ट हुए, फिर डॉक्टर्स प्रोटेस्ट हुए और अब स्टूडेंट्स जब प्रोटेस्ट कर रहे हैं, सेम चीज हर जगह देखने को मिलती है। प्रोटेस्ट वायलेंट जाने के बाद रेलवेज ने एनटीपीसी एग्जाम को सस्पेंड कर दिया और एक कमेटी बनाई गई जो कहा गया कि स्टूडेंट्स ने जो कंप्लेंट्स उठाई हैं उसमें जांच करेगी और गहराई से उन कंप्लेंट्स को देखेगी। इस कमेटी को हेड किया गया है दीपक पीटर के द्वारा, जो प्रिंसिपल एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं इंडस्ट्रियल रिलेशंस के रेलवे बोर्ड पर। और कहा गया है कि स्टूडेंट्स अपनी ग्रीवियंसेस और suggestions RRB committee at the rate rail net dot G O V dot in पर सबमिट कर सकते हैं तीन हफ्तों के अंदर अंदर अंटिल सिक्सटीन्थ फरवरी। अब कुछ स्टूडेंट्स का कहना है कि सरकार इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की बजाय इस मुद्दे को पीछे खिसकाने की सोच रही है, ताकि उत्तर प्रदेश की इलेक्शंस में कोई प्रॉब्लम ना आए, कोई दिक्कत ना आए सरकार को और सरकार के कीमती वोट्स ना लूज हो यहां पर। और साथ ही साथ कमेटी में कोई स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव भी नहीं है, तो इसलिए भी स्टूडेंट्स कहते हैं कि सरकार यहां पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके, करने को लेकर सीरियस नहीं है। इंटरेस्टिंगली यहां पर कुछ टीचर्स के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज कर दी गई है, ये कहते हुए कि वो स्टूडेंट्स को भड़काने की कोशिश कर रहे थे। जैसे कि khan sir एक पॉपुलर यूट्यूबर और टीचर हैं, आप जानते ही होंगे इनको। कहा गया कि इन्होंने स्टूडेंट्स को भड़काने की कोशिश करी है, लेकिन एक्चुअली में अगर आपने इनका वीडियो देखा हो तो इन्होंने सिंपली इस इशू को रेज करने की कोशिश करी थी। यहां पर स्टूडेंट्स जो प्रॉब्लम्स फेस कर रहे थे उनकी बात करी थी और स्टूडेंट्स को कहा था कि वो अपनी आवाज उठाएं, जिसमें कि बिल्कुल भी कुछ भी गलत नहीं है। इनफैक्ट khan sir ने तो क्लियरली कई बारी अपने वीडियोस में कहा था कि वो ना तो किसी वायलेंस को सपोर्ट करते हैं, ना ही स्टूडेंट्स को वायलेंट होने को कह रहे हैं।
आप किसी भी तरह का कल कोई प्रोटेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि जब आप प्रोटेस्ट करेंगे तो उसके बीच में कोई दूसरा आदमी भी आके वायलेंस कर देगा। आरा में जो ट्रेन जला दी गई या फिर गया में ट्रेन जला गई, क्या विद्यार्थी कह सकता है कि उसके आड़ में किसी दूसरे ने नहीं किया हो? करेगा कोई भी, भुगतेंगे स्टूडेंट।
मतलब इसी तरीके से चीजें आगे बढ़ती रही तो आज के बाद क्या कोई अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में बात तक नहीं कर सकता? स्टूडेंट्स, डॉक्टर्स, टीचर्स, फार्मर्स, क्या सबको अपनी प्रॉब्लम के बारे में बात करना भी मना हो गया क्या? यहां पर बात करना भी एंटी नेशनल हो गया, उस, इस चीज को लेकर भी केस होने लग जाएंगे लोगों के खिलाफ। मेरी राय में वायलेंस ऑब्वियसली यहां पर एक गलत चीज है, मैं किसी भी तरीके के वायलेंस को सपोर्ट नहीं करता, लेकिन ये होता हुआ देखकर ऐसा लगता है कि सरकार यहां पर सिर्फ स्केपगोट्स ढूंढ रही है और असली प्रॉब्लम से डील करने को राजी नहीं है। स्पेशली आज जिस पॉइंट पे मैं ये वीडियो बनाने लग रहा हूं, ट्विटर पर एक ट्रेंड चल रहा है हैशटैग अरेस्ट कोचिंग माफिया, और देखकर ऐसा लगता है कि इनके आईटी सेल्स ऑब्वियसली यहां पर khan sir और बाकी टीचर्स को जबरदस्ती किसी तरीके से विलेनाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, सारा ब्लेम उन पर डालने की कोशिश करी जा रही है, उन्हें बदनाम करने की कोशिश करी जा रही है। सबसे बड़ी बात पता है क्या है यहां पर दोस्तों, ये जो इरेगुलरिटीज आप एग्जाम्स में होते हुए देख रहे हो, ये कोई एक दो रेलवे एग्जाम्स की बात नहीं है। अगर आप पिछले कुछ सालों की खबरें सुनोगे तो ये चीज एक रेगुलर अकरेंस बन गई है। बहुत से एग्जाम्स में यही बार-बार होते हुए देखने को मिल रहा है। इससे पहले नीट के एग्जाम में ये हुआ था, जिसकी वजह से डॉक्टर्स प्रोटेस्ट कर रहे थे, रेजिडेंट डॉक्टर्स, आपको याद होगा। वहां पर भी पुलिस ने एक बहुत गंदे तरीके से बिहेव किया था, उन्हें मारा पीटा था। जामिया का केस बड़े फेमसली आप जानते ही होंगे, स्टूडेंट्स को मारा गया पुलिस के द्वारा। उससे पहले एसएससी स्कैम था, एक बड़ा एलेजिड पेपर लीक और मास चीटिंग का केस। इनफैक्ट अगर आप खबरें देखने की कोशिश करोगे तो कि ये कितने केसेस में हमें यहां पर पेपर लीक्स और चीटिंग्स होते हुए देखने को मिल रही हैं बड़े स्केल पर। आप हैरान हो जाओगे। पिछले महीने नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट का जो हिंदी एग्जामिनेशन पेपर था उसमें leak. Uttar Pradesh teacher eligibility test दिसंबर 2021 में हुआ, paper leak. Rajasthan eligibility exam for teachers 2021 paper leaked. फरवरी 2021 का common entrance exam paper leak. अगर सिर्फ एक स्टेट की हम बात करें, पिछले सात सालों में सिर्फ गुजरात के अंदर नौ बार पेपर लीक हुए हैं। 2014, 15, 16, 18, 19, 21 ये सारे पेपर लीक्स हुए। यहां पर एक सख्त कमी है सरकार की तरफ से पॉलिटिकल विल की। उन्हें मतलब ही नहीं है कि एग्जामिनेशंस ढंग से कंडक्ट करवाए जा रहे हैं, नहीं कंडक्ट करवाए जा रहे, स्टूडेंट्स पर क्या बीतती है, वो अपने हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद के इश्यूज में बिजी हैं। इसके बाद आती है अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम, बेरोजगारी, जो सरकारी नौकरियां हैं वो कितनी तेजी से कम हो जा रही हैं देश में। चार्ट में देख सकते हैं आप। अशोका यूनिवर्सिटी की professor of economics Ashwini Deshpande ने एक बड़ा आई ओपनिंग ट्वीट किया था यहां पर। अगर 1.25 करोड़ एप्लीकेंट सिर्फ 35,000 नौकरियों के लिए अप्लाई करने लग रहे हैं, इसका मतलब है कि 354 एप्लीकेंट्स हैं सिर्फ एक नौकरी के लिए। एक नौकरी के लिए यहां पर 300 से ज्यादा लोग कंपीट कर रहे हैं और उन 354 में से सिर्फ एक को वो नौकरी मिलेगी, बाकी 353 का क्या होगा यहां पर, बेरोजगार रह जाएंगे। और इसी चीज की वजह से हमें वैकेंसीज भी कम होती हुई दिख रही हैं। जैसे कि एसएससी में 2013 में 20,000 वैकेंसीज हुआ करती थी, जो कि आज के दिन 2019 में सिर्फ 8-9 हजार पर हो गई हैं गिर के। और इसी अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम को एक्नॉलेज करना बहुत जरूरी है। सॉल्यूशन ढूंढना तो बहुत दूर की बात है, प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा यहां पर कि एक बेरोजगारी की प्रॉब्लम है देश में, जो सरकार एक्सेप्ट करने को राजी नहीं दिख। बहुत बहुत धन्यवाद।